हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अभी हो रहा है दोपहर का टाइम, एक बजकर दस मिनट हो रही हैं। तो प्रियांशु का स्कूल का टाइम हो रहा है उसे लाने का, तो मैं जा रही हूँ प्रियांशु को स्कूल से लेने के लिए। वर्षा की छुट्टी है तो वर्षा घर पे है और इधर खाना भी खा रही है बैठी हुई। हेलो करो। तो चलिए आप लोगों से आके मिलती हूँ। तो अभी मैं आ चुकी हूँ प्रियांशु के स्कूल में इसको लेने के लिए। और ये देखिए धूप कितनी ज़्यादा हो रखी है आजकल, दिन पे दिन धूप और गर्मी बढ़ती चली जा रही है। और मैं तो रोज़ डेली छाता लेके आती हूँ ताकि वो बीमार ना हो जाए धूप के कारण। और टीचर भी बच्चों को बाहर नहीं निकालते हैं, जब पेरेंट्स आते हैं तभी बाहर निकालते हैं उनको। तो अभी मैं यहाँ से लेती हूँ प्रियांशु को, और प्रियांशु क्लास आ भी चुकी है। तो प्रियांशु पहले निकल चुका था और मुझे दिखाई नहीं दिया, वो मेरे पीछे से आया और फिर मुझसे बोला मम्मी, तो तब मुझे फिर दिखाई दिया है। तभी मैं इसको यहाँ से लेती हूँ और चलती हूँ घर पे। ये देखिए आगे खड़ा हो गया है मेरे पीछे से, ऐसे ही करता है रोज़।
आज टाइम लग आज टाइम लग यहाँ पे है ना मम्मी?
आराम से। हम्म?
आज थोड़ा टाइम लग यहाँ पे।
आंटी को पता नहीं ज़्यादा।
और एक तमाशी है।
क्यों?
और इनकी भी।
क्यों?
क्लास चलती रहती है।
काम वाला।
तो फिर हाँ आपको नहीं पता।
प्रियांशु को तो मैं लेकर आ गई हूँ, काफ़ी देर हो गई है। आगे खाना वगैरह खाया, थोड़ा आराम किया और अभी चार बजे का टाइम हो रहा है। यहाँ पे मैं बच्चे के लिए तरबूज काट के दे रही हूँ दोनों के लिए, और मैं अपने लिए बनाऊँगी चाय। और चाय पीने के बाद हम जाएंगे थोड़ी देर छत पे एक आध घंटे के लिए, क्योंकि बच्चों को आजकल मैं रोज़ साइकिल चलवा रही हूँ इनको सिखाने के चक्कर में। इनको साइकिल नहीं आती चलानी, तो बस वही सिखाने के चक्कर में लगी पड़ी हूँ मैं भी। तो बस यही मैं इनको काट के दे देती हूँ और फिर मिलती हूँ आपको सीधे शाम को जब मैं खाना बनाऊँगी। तो यहाँ पे तरबूज हमारा कट चुका है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा काला नमक और डाल दूँ, क्योंकि काला नमक डाल के नुकसान भी नहीं देता है और स्वाद भी ज़्यादा बढ़ जाता है तरबूज का। तो मैं तो जब भी खिलाती हूँ बच्चों को काला नमक डाल के ही खिलाती हूँ।
तो अभी ये क्लिप है कम से कम एक डेढ़ घंटे बाद की, क्योंकि मैं बच्चों को छत पे साइकिल चलवा के आई, उसके बाद आ गई हूँ नीचे और यहाँ पे कर रही हूँ मैं खाना बनाने की तैयारी। और यहाँ पे मैंने बेसन ले लिया है, इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाला है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक बहुत ही अच्छा सा बैटर बना लिया है, बहुत ही सॉफ्ट, जिससे कि हमारी पकौड़ियाँ भी बहुत सॉफ्ट बनने वाली हैं। जितना हम बेसन को फेंटते हैं इतनी हमारी पकौड़ियाँ सॉफ्ट बनती हैं, फूली फूली बनती हैं। तो यहाँ पे बैटर बना के मैंने थोड़ी देर के लिए रख दिया है और साथ में कर लिया है और भी तैयार है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये प्याज काट लिया है बारीक करके और ये लहसुन की कुछ कलियाँ ले ली हैं, जिसको मैं इसमें डाल के कूटने वाली हूँ, क्योंकि आज मेरी मिक्सी का जार ख़राब पड़ा है इसलिए मैंने पीसा नहीं है। आप चाहे तो मिक्सी के जार में डाल के पीस भी सकते हैं। आज मैं काट के ही डालने वाली हूँ प्याज और लहसुन की इसमें कूट लूँगी। तो बस कूट लेती हूँ और दिखाती हूँ आपको बाद में। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने बेसन, इसको मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और अच्छे से फेंट लूँगी। इसका बनाना है मुझे घोल और इस बेसन को मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मैंने पहले कढ़ी बनाई थी, मैंने इसमें बेसन नहीं दिखाया था घोल बनाते समय। तो मेरी एक बहन बोल रही थी कि आपने कढ़ी में बेसन नहीं डाला क्या, तो इस चक्कर में आपको दिखा रही हूँ इस बेसन को। तो बस इसका मैं घोल बना के और दिखाती हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसका अच्छे से घोल बना लिया है। अभी जो साइड में दही रखी हुई थी उस दही को मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी सबको। तो ये घुल चुका है अभी और कढ़ाई भी हमने इधर रख दिया, तेल डाल दिया है और ये गर्म भी होने वाला है। इसमें बनाने वाली हूँ पकौड़े। तो सारी चीज़ें हमारी तैयार है यहाँ पे। ये बेस, ये पकौड़ों का बेसन है और ये प्याज, लहसुन और ये कढ़ी का घोल तैयार है। सारी चीज़ें मैं बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने पकौड़े बनाने स्टार्ट कर दिए हैं और आप लोग देखना कि कैसे फूले फूले और सुंदर सुंदर से पकौड़े बन रहे हैं, एकदम सॉफ्ट बन रहे थे ये। तो जितना बेसन आप लोग फेंटते हैं इतने ही हमारे पकौड़े सॉफ्ट बनते हैं एकदम। और हमारे घर में कढ़ी से ज़्यादा बिना कढ़ी के खाने पसंद करती हैं सूखे पकौड़े। और मेरे दोनों ही बच्चे कढ़ी के पकौड़े तो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, इसलिए मैं उनको पहले ही दे देती हूँ तो वो आराम से खा लेते हैं। और वैसे ही मैं ज़्यादा बनाती हूँ, उसमें से आधे मैं कढ़ी में डालती हूँ और आधे एक तरफ निकाल लेती हूँ, क्योंकि इसके पापा को काफ़ी ज़्यादा शौक़ है सूखे पकौड़े खाने का। तो बस यहाँ पे मेरे पकौड़े बन चुके हैं, कढ़ाई में से तेल कम कर लिया है और इसमें मैंने डाल दी है अभी मेथी, क्योंकि कढ़ी में मेथी का स्वाद बहुत ज़्यादा आता है, और साथ में डाल दिया है हींग। तो बस अब ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी। तो जो मैंने प्याज वगैरह काट के रखी है वो मैं डालती हूँ इसमें। यहाँ पे डाल दिया है मैंने सबसे पहले जो लहसुन मैंने कूट के रखा था उसमें, अदरक कूटने वाली में, वो डाल दिया है। उसके बाद प्याज डाल दिया है। ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी, थोड़े से सूखे मसाले ऐड करूँगी। और इधर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ पकोड़े जो मैंने अभी बना के रखे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, एकदम बढ़िया।
इधर हमारी हो चुकी है प्याज और इसमें मैंने हल्दी डाल दी है और मिर्च डाल दी है जो कि हम रोज़ डेली में खाते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। नमक मैं अभी नहीं डालूँगी, नमक मैं बाद में डालती हूँ। जब इसमें एक उबाल आ जाता है उसके बाद मैं नमक डालती हूँ। तो बस जो मैंने घोल बना के रखा था उसको मैंने यहाँ पे डाल दिया है और बस इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी सारे मसाले में। मिक्स करने के बाद अगर मुझे थोड़ा बहुत पानी इसमें कम लगता है तो मैं थोड़ा बहुत और पानी डाल दूँगी इसमें, क्योंकि कढ़ी तो काफ़ी देर तक बनती है और मुझे तो बहुत ज़्यादा मतलब जो एकदम से कड़ जाती है ना बनती बनती, कम से कम मेरी कढ़ी को एक घंटा लग जाता है आराम से बनने में। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है और ये आप लोग देख सकते हैं कि कढ़ी का कलर अभी से कैसा आ रहा है, अभी तो उबाल भी नहीं आया है। तो बस इसको मैं लगातार चलाती रहूँगी ताकि ये फट ना जाए। अगर हम छोड़ देते हैं तो फटने का डर लगा रहता है। तो यहाँ पे आ चुका है उबाल हमारी कढ़ी में। अभी मैं इसमें नमक भी डाल दूँगी। तो नमक मैंने डाल दिया है और बस इसको अब मैं छोड़ दूँगी आराम से, ये बनती रहेगी। और जो मेरे छोटे मोटे काम पड़े हुए हैं, बर्तन वर्तन पड़े हुए हैं साफ़ करने के लिए, तो वो सारे काम मैं ख़त्म करती हूँ। और साथ साथ इसमें पकौड़े भी डाल देती हूँ, क्योंकि अगर पकौड़े मैं डाल दूँगी तो ये वो फूलते रहेंगे और भी अच्छे से। तो बस यहाँ पे मैं पकौड़े डाल रही हूँ और फिर मिलती हूँ मैं आप लोगों को थोड़ी देर में जब कढ़ी मेरी बन जाएगी। तो यहाँ पे हमारी कढ़ी हो चुकी है बनकर तैयार, देखिए कितनी अच्छी लग रही है। तो बस अब मैं मैंने यहाँ पे रख दिया है फ्राई पैन, क्योंकि अब मैं इस कढ़ी में तड़का लगाने वाली हूँ एक। तो मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा घी और साथ में डाल दूँगी थोड़ा सा जीरा। तो जीरा भी हमारा हो गया है। अभी मैं ले लेती हूँ दो तीन लाल वाली मिर्च। ये देखिए साबुत मिर्च है जो मैंने इसमें डाल दी हैं और डालते साथ ही वो एकदम से जल जाती हैं। यहाँ पे डाल दी थोड़ी सी देगी मिर्च और ये सब डाल दिया है कढ़ी के ऊपर। और इस तड़के को लगा के टेस्ट दोगुना हो जाता है। तो ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी कढ़ी, एकदम कलरफुल कढ़ी है। और साथ में हमारे चावल भी बन गए हैं, तैयार हो गए हैं। अभी मैं लगाती हूँ प्लेट और प्लेट लगा के आप लोगों को दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हमारी प्लेट लग चुकी है और ये ये मैंने दो कटोरी में जो है कढ़ी डाल दिया है, क्योंकि एक में ना कम रह जाती है, बार बार लानी पड़ती है, तो इसलिए मैंने दो में डाल दिया है पहले ही। तो बस सलाद में खीरा और प्याज है, चावल हैं और रोटियाँ मैं अभी बना रही हूँ, गरम गरम बना के और इनको दे दूँगी। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर लेते हैं। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना, जो भी चैनल पर नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियोस को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और आपको हमारी वीडियोस कैसे लगते हैं ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।